नमस्कार दोस्तों,
Welcome to our channel review expert. और आज हम करने जा रहे हैं Zee5 और Alt balaji पर रिलीज हुई सीरीज Bicchoo Ka khel का Review.
इस सीरीज को 9 एपिसोड में रिलीज किया गया है और हर एपिसोड लगभग 20 मिनट के हैं। और एकता कपूर के प्रोडक्शन में बनी इस सीरीज के डायरेक्टर हैं आशीष शुक्ला।
और इस सीरीज की मुख्य भूमिका में है Divyendu Sharma. जी हाँ, ये वही Divyendu Sharma है जिन्होंने मिर्जापुर के मुन्ना त्रिपाठी का रोल निभाया था और इस Bicchoo Ka khel में इन्होंने अखिल का रोल निभाया है। और अंशुल चौहान जिन्होंने रश्मि चौबे का रोल निभाया है और मुकुल चड्ढा जिन्होंने अखिल के पिता का रोल निभाया है।
ये एक क्राइम थ्रिलर ड्रामा सीरीज है और इस सीरीज में दिखाया गया है कि अखिल अपने पिता की मौत का बदला लेने के लिए एक मास्टरमाइंड की तरह चाल चलता है।
इस सीरीज में आप देखेंगे कि बहुत ही बेहतरीन प्लान के साथ अखिल अपने पिता के मौत का बदला भी लेता है और अपने द्वारा किए गए क्राइम को भी छिपाने के लिए वो सिस्टम को चकमा भी दे देता है।
अब तो सीरीज देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कि अखिल का मास्टरमाइंड प्लान क्या रहता है और वो क्या सिस्टम को चकमा दे पाता है कि नहीं।
अब आइए आपको बता दें इस सीरीज में क्या पॉजिटिव और क्या निगेटिव पॉइंट्स हैं।
इस सीरीज का पॉजिटिव पॉइंट यह है कि इस सीरीज में Divyendu Sharma ने काफी माइंड ब्लोइंग एक्टिंग किया है और अपनी एक्टिंग के कारण वो एक बार फिर आपके दिलों पे छाने वाले हैं। और इस सीरीज का बैकग्राउंड म्यूजिक काफी अच्छा है।
और इस सीरीज की स्टोरी और डायरेक्शन काफी दमदार है और इस सीरीज में छोटे छोटे एपिसोड्स होने के कारण आप पूरी सीरीज 3 घंटे में आराम से देख पाएंगे।
सीरीज का निगेटिव पॉइंट यह है कि इस सीरीज की लैंग्वेज काफी हार्ड है और एडल्ट कंटेंट के कारण बच्चे इस सीरीज से बिल्कुल दूर ही रहें।
और इस सीरीज का कंक्लूजन ये है कि ये सीरीज हमें काफी पसंद आई। हमारे हिसाब से ये एक मास्टरपीस है और हम आपको भी सजेस्ट करेंगे कि इस सीरीज को आप एक बार जरूर देखें।
और हम लोग इस सीरीज को देखने के बाद इसको 4 रेटिंग देते हैं आउट ऑफ 5 में। और अगर आप लोगों को इस सीरीज का Review वाकई पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ना भूलिए। Thank you.
Thank you.